काम अपना है सुबह और शाम चलना नमस्कार शुपरभाद आदाव मैं आपका दोस्त धनजे इस चैनल में आप समों का स्वादत करता फोक डांसेस के कई बढ़ाओं से गुजरते हुए आज हम साउथ इंडिया का फोक डांसेस जो फोर्म है लोक निर्थ शेवी है उस तक बहुच चुके हैं तो आज हम फोक डांसेस आफ साउथ इंडिया बात करने वाले हैं इस फोक डांसेसस आफ साउथ इंडिया के बात करने परी चर्चा करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि हमने क्लासिकल डांस में आठ फोर्म उसके बाद फोक डांस जिसमें एक क्लास फोक डांसेस का भी पूरा लिया है लेकिन उसके बाद और बारकी से समझने के लिए इसे मैंने सिक्स पार्ट में डिवाइड कर दिया जिसमें फोक डांसेस आफ संट्रल इंडिया फोक डांसेस आफ नौर्धर्न इंडिया फोक डांसेस आफ इस्टर्न इंडिया फोक डांसेस आफ वेस्टर्न इंडिया और अब बात करें फोक डांसेस आफ साउथ इंडिया इसके अगले क्लास में हम बात करेंगे फोक डांस कुम्मी डान्स जी हम यह फोक डान्स जो है वो तमिन नाडो का फोक डान्स है यह मूलता पोंगल के दोरान जो की फिस्टिबल है तमिनाडो में ओनम केरला का और पोंगल तमिनाडो का था पोंगल फिस्टिबल के दोरान मनाया जाता है यह मूलता हार्वेस्टिंग फिस्टि रोमनी यानि समाजिक कोई चीज इवेंट होता है उसमें और कटाई बुनाई जोताई के बाद ये डांस फॉर्म लोकनित शेली कुम्मी मनाया जाता है किया जाता है ये इसमें मुक्त महलाएं भाग लेती है ट्रैवल महलाएं जो होती है वो एक सर्कुलर में एक दूसे से हाथ जोड़के क्लाइपिंग करते हैं फूटे स्टेप का यूज करते हैं नेक्स्ट है देवरत्तम या देवरत्तम या देवरत्तम ये भी फूगडांस है तमिनाडू का ही फूगडांस है और ये बीर पांडया रोयल डेंसिटी ऑफ मदुरे मुक्रूप से इसका उद्भव मदुरे तमिनाडू का एक डिस्टिक है मदुरे उहां से माना जाता है जिसमें टेंपल आफ चारियोट टेंपल आफ चारियोट है मधुरय में वहीं पे देवराटम लोकन तुशेली मनाया जाता है अगला वार्थ करते हैं खगडम खगडम जो है ये एक रिचुलिस्टिक कह सकते हैं रिचुल से पूजा पाठ कर्मकांडों से निकला हुआ डांस फॉर्म है जिसमें ये डांस फॉर्म भी तमिनाडो का है जिसमें लोग अपने स्वास्त के बारे में अपने भगवान को खुश करने के लिए और साथी साथ खेती में बारिश हो कि गौड आफ रेन जो होते हैं इंद्र देव उनकी अराधना करते हैं और ये मूलता पुरुषों के द्वारा मनाया जाने वाला किया जाने वाला पुरुषों के द्वारा किया जाने वाला एक लोग निर्थ शेली है इसमें से चावल का प्रियोग किया जाता है बैंबू होता है बड़े-बड़े कवर क और हेड पे यूझे कहा जाता धान जो només होते हैं उसको यूझे करते हैं जैसे है कि झारखन जो की मूलता डेडिकेटेड डांस है गॉड़िस अयूनर भगवान अयनर या अयूनर भगवान अयूनर जो की तंजा और डिस्टिक में हैं उनको खुश करने के लिए उन्ही को डेडिकेट है ये पुईकल कुथरई अटम लोक निर्थ शेली इसमें मुजिकल इंस्टुमेंट में जो यूज किया जाता है उसे नंदई मेलम कहते हैं अगला है धोलु कुनिता ये फेमस फोक डांस है करनाटका का करनाटका का ये लोक डांस है जो डेडिकेट है गौड शिवा लौड शिवा को डेडिकेट डांस है और इसमें ड्रम का यूज होता है बहुत ही लार्ज ड्रम होते हैं हाइप बीट्स होते हैं इसमें इसमें कॉस्ट्यूम अगर कहा है तो बहुत ही कलरफुल कॉस्ट्यूम होता है और इस साथ ही साथ male dancer गले तक यानि हार उसके अलाबा slung round कहते हैं गले में घिरा हुआ costume जो जुड़ाव उसका होता है वो गले तक होता है सावाने तक यह समझे है जो costume पहनते हैं वो बहुत ही colorful होता है सावाने तक गले तक होता है जिसमें collar हम लोग पहनते हैं shirt पहनते हैं पूर्ता पहनते हैं लेकिन इनके costume में वो गले से थोड़ा और बढ़ा होता है इस dance में अगला लोग निर्थ शेली की बात करें collar tub यह मुक्त आंध प्रदेश का लोग निर्थ शेली है जिसे रासा dance या गड़वा dance गुजरात का जैसे है वैसे ही as it is जैसे गुजरात का गड़वा dance है सेम वैसा ही आंध प्रदेश में जो लोग dance है उसे कोलक्तम कहते हैं इसमें male dancer जो होते हैं वो dominant होते हैं जादा होते हैं इसमें आनंद भी होता है joy भी होता है pleasure भी होता है और साथ ही साथ rod rup यानि softness और rod शिंगार और rod दोनों रूपों का इसमें दिखावा होता है दोनों का इसमें female dancer जो होती है वो उनका संबंध lambardi lambardi भी low dance है जिसका कुछ-कुछ अबशेश तमिराडों में और अंद्रपर्देश में मिलता है उसमें ज्यादा तर डोमिनेंट होती है महला है lambardi में और कॉल अटम में पुरिश अगला लोग ने शेली है लावा ये famous food dance है लक्ष दूईब का और ये मूलता कह सकते हैं कि जब बर्फवारी होती है तो उहां का एक festival मनाया जाता Iceland festival कहते है Iceland festival कहते है उसमें लक्ष दूईब में उसे में मूल लूप से ये लावा डांस मनाया जाता है मुदियत्टू या मुदियत्टू ये famous food dance है केरला का और आसपास लगबग 200 सालों से ये old tradition चलते आ रहा है ये लोग ने शेली ये मूलता temple में 2010 में इस लोग ने शेली को युनेस्के ने संस्कर्टिक कल्चर में इस सूची में इसे अधिगर्ण कर लिया अगला है पदयानी वन अब तो मोस्ट कलर्फूल डांस के अगर बात करें कलर्फूल डांस की बात करें केरला का पदयानी पदयानी ये भी festival के दौरान ही किया जाता है और ये भी कुछ मुख्रू कुछ महत्पूर टेंपल हैं वहां पर मंदिर हैं उसी मंदर पर किया जाता है पदयानी और अलपी कोलम और कोटायम डिस्टिक में मूल लूप से पाय जाता है मूल रूप से अलपी कोलम एंड कोट्टेयम डिस्टिक जो है केरला का उसमें मूल लूप से पाय जाता है इसमें फेस मास्क भी यूज किया जाता है डांसर के द्वारा उस फेस्क डांस जो मास्क यूज करते हैं उसे भैरवी यक्षनी, कालन यानि गौड जो होते हैं डित के जो गौड होते हैं और उनका मास्क यूज किया जाता है और बर्ड्स अलग अलग बर्ड्स जो होते हैं उनका मास्क यूज किया जाता है तो इस तरह से हमने Folk Dances of South India में कुम्मी तमिनाडू दियवराट्टम तमिनाडू खगडम तमिनाडू पोईकल कुथरई अट्टम तमिनाडू धोलू कुनिथा करनाटका कोल अट्टम आंधपरदेश लंबाडी आंधपरदेश लावा लक्षदीब मुदियत्तू केरला पंडियानी या पदियानी केरला हमने डांस पढ़ा है और अईसे खग दांस की बात करें खग गाली केरला की ही आपरॉक्स छार सो फग डांस सब चाहे हैं केरला की और उतना समिटना मुश्किल है बाद बाग की आप गोग की साहता से नेट की साहता से और भी वर सकते हैं मैं तो बस एक बेसिक राह दिखाया इस फोक डांस में नेक्स क्लास में हम मिलेंगे फोक डांस आफ नॉर्थ इस्ट इंडिया तो दीजिये अपने दोस्त धन्जा को इजास्त नमस्क्राइब